Hello everyone, welcome to Jasvee's kitchen. आज हम बनाएँगे दाल का Paratha. ये ब्रेकफास्ट रेसिपी है, बहुत ही कॉमन है, इंडियन घरों में अक्सर बनती रहती है, लेकिन आज हम इसको भी स्पेशल बनाएँगे। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनती है ये। एक बाउल में मैंने एक कप गेहूं का आटा जो हम रोज़ यूज़ करते हैं रोटी बनाने के लिए, उसको डाल दिया है मैंने। और फिर एक बड़ा चम्मच, एक टेबल स्पून मैंने चने का आटा, आप बेसन भी डाल सकते हैं, वो डाल दिया है। एक चम्मच ही मैंने बाजरे का आटा डाला है और दो चम्मच मैंने रागी का आटा डाला है। और ये तीनों चारों तरह के अनाज मिक्स कर दिए मैंने। और एक बड़ा प्याज चॉप करके डाल दिया, हरी धनिया, हरी मिर्च और एक छोटी सी शिमला मिर्च का चौथा हिस्सा मैंने बारीक बारीक चॉप करके डाल दिया है। और एक छोटा चम्मच धनिया, साबुत धनिया, उसको क्रश करके डाल दिया है। और वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन डाली है। वन यानी कि हाफ टी स्पून मैंने पुदीना चटनी मसाला डाला है। उसके बाद ऐड कर लेते हैं सॉल्ट। सॉल्ट आप केयरफुली ऐड करिएगा क्योंकि वो जो हमने पुदीना मसाला डाला है ना, उसमें भी नमक होता है। नमक डालने के बाद हरा धनिया, धनिया powder, sorry, one fourth teaspoon, one fourth teaspoon ही गरम मसाला, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर जो इसमें कलर बहुत अच्छा देगा। उसके बाद लाल मिर्च आप चाहो तो ऐड करिएगा, अगर आपको ज़्यादा मिर्ची चाहिए तो ऐड कर लीजिए, अदरवाइज़ हमने हरी मिर्च डाली ही हुई है। और एक छोटा चम्मच फिर देसी घी ऐड कर दिया, जिसके कारण ये बहुत ही खस्ता बनेगा, बहुत ही tasty बनेगा और nutritious भी हो जाएगा। सारी चीज़ों को हम हाथ से मिक्स कर लेते हैं। हाथों को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है मैंने। उसके बाद अब दाल ऐड करेंगे, थोड़ी थोड़ी करके आप दाल ऐड करिएगा, क्योंकि अगर आटा पतला हो जाता है ना, फिर उसको हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। ये रात की Bachi hui dal है, मैंने मूंगी और मसूर जो धुली हुई दाल होती है ना, उसको ऐड करिए है। आप जो को जो भी चाहें दाल ऐड कर सकते हैं, कोई भी दाल। उसको आप हाथ से नीड करते जाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा ऐसी और nutritious recipes के लिए। मैंने दो टेबल स्पून आटा और मिक्स किया है क्योंकि ये थोड़ा पतला हो गया था। मैंने पानी बिल्कुल ऐड नहीं करा है, लेकिन फिर भी दाल थोड़ी ज़्यादा थी आटे के हिसाब से, तो मैंने आटा और ऐड कर लिया है। अब इसको रेस्ट करने के लिए दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ढक के। दोबारा से फिर से उसको नीड कर लेते हैं। इससे ये ऐसा रख के दोबारा नीड करेंगे ना तो मुलायम सा आटा लग जाता है, बहुत अच्छा हो जाता है फिर।
आटा हमारा रेडी हो गया है। अब हम तवे को गर्म कर लेते हैं, जो कि अच्छी तरह से मैंने रगड़ के साफ़ कर लिया है। उसको गर्म करने के लिए रख देते हैं और बड़ी सी बॉल, उस जो डो हमने बनाया ना, उस डो में से बड़ी सी बॉल बना लेते हैं, पेड़ा बना लेते हैं। रोटी से थोड़ा बड़ा पेड़ा लेंगे, उसको सूखे आटे में रोल कर लेंगे। चकले और बेलन की मदद से फिर उसको रोटी की तरह पहले बेल लेते हैं। मैंने इसमें दो तरह की बना, बताना चाहा है आपको, रोटी की तरह भी और Paratha की तरह भी। आप जो भी चाहिए आपको वो ऐसा बनाइएगा। पहले रोटी की तरह बेल लीजिए, उसके बाद देसी घी अप्लाई कर लीजिए, फैला लीजिए उसको हाथ से, फिर उसके ऊपर सूखा आटा डस्ट कर लीजिए। ऐसा करने से लेयर्ड Paratha बन जाएगा आपका। फिर उसको फोल्ड कर लीजिए, ये हाफ सर्कल की तरह हो जाएगा। फिर घी अप्लाई कर लीजिए, फिर सूखा आटा डस्ट करिए उसके ऊपर, फिर से फोल्ड कर लीजिए, तो ये ट्रायंगुलर शेप बन जाएगी उसकी। बस आप फिर उसको सूखे आटे में रोल करके चकले और बेलन की मदद से ट्रायंगुलर शेप में ही बेल लीजिए। आप चाहें तो स्क्वायर शेप भी दे सकते हैं। हाथ से उसकी शेप को ठीक कर लीजिए और फिर जो हमने प्री हीट किया है तवा, उस पर इसको डाल लीजिए। साइड चेंज कर करके उसको रोस्ट करते जाइए। केयरफुली आप टर्न करिए क्योंकि आटा बहुत सॉफ्ट है। आप चाहें तो थोड़ा हार्ड डो भी लगा सकते हैं। जब ब्राउन ब्राउन से स्पॉट्स आ जाएं दोनों तरफ तो फिर घी अप्लाई कर लीजिए, घी या बटर जो भी चाहें। दोनों तरह से, हाँ, दोनों तरफ से पलट पलट के सेक लीजिए। फिर दूसरी तरफ भी घी अप्लाई कर लीजिए और फिर पलट के उसको सेक लीजिए जब तक ये नाइस गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए। बहुत ही tasty Paratha बनता है ये और Bachi hui dal को यूज़ करने का भी बहुत ही अच्छा तरीका है। ये Paratha ना बाहर से क्रिस्पी नज़र आएगा, लेकिन अंदर से बहुत सॉफ्ट है, खस्ता है। आप इसको सर्व कर दीजिए गर्मा गर्म मक्खन और चाय के साथ या फिर मक्खन और दही के साथ। दूसरा मैं आपको चपाती की तरह, सिंपल चपाती की तरह बता रही हूँ। चपाती की तरह बेल कर आप उसको तवे पर डाल लीजिए और सेकते जाइए दोनों तरफ से, साइड पलट पलट के सेकते जाइए और फिर बाद में मक्खन या घी जो भी चाहें अप्लाई कर लीजिए और सर्व कर लीजिए। बहुत ही nutritious ब्रेकफास्ट है ये और बहुत ही quick बन जाता है, बहुत जल्दी बन जाता है। गर्मा गर्म सर्व कर लीजिए। मैंने इसको सर्व किया है केवड़ा एसेंस वाली फ्लेवर्ड लस्सी के साथ। बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है, बहुत ही nutritious है। बनाइएगा ज़रूर, अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you for watching.